ग्यापन के माध्यम से जलाधिकारी को अगद कराया गया कि आगामी 21 सितंबर को गलेश महासाव का समापन होना है इसके चलते गलेश मूर्तियों का विसरजन क्या जाएगा लेकिन शुहर की विसरजन माग में अत्याधिक अवरोध होने की वजह से समस्याएं पैदा हो रही है जैसे कि सडकों पर गड़े और सलक किनारे लोग परचार परसार के लिए विद्यूत लाइन जूल रही है इन सब से विसरजन में समस्या हो सकती है इन सबी समस्याओं का तदकाल निस्तारं करने की मांग दियेम बादा से की गई है इस माकी पर चंदर मोहन बेदी विश्व हिंदू परिशत अध्याक्ष अमित सेट घुलू मरोज सैन रमाशोंका पर चंदर मोहन बेदी संदक्षर केंद्रिय गनेश महसों समिती आज हम लोग यहां पर सभी वदा जिकारी ग्यापन देने डियम साब को आए थे इसमें हमारी 19 तारिक से बैटकी होना है गनेशी की और 29 तारिक को इनका विसर जाना है इसमें साफ सफाई सुरक्षा और घा से हर साल दिया जाता उस साल के से इसाफ से दिया जा रहा है और ये नौवा वर्ष जो गणिश महसों एकटा होकर एकत्यत होकर सब्देगे निकलती हैं बाकि बढ़ी मूर्तियां जो विसर्जन रूट में निकलती वाकि छोटी मूर्तिया गर-घर से निकलके एड़ना मनित जिलादिकारी महोदव आज 19 तारिक से जो हमारा गणेस महस्तो प्रारम हो रहा है उसकी आने वाली विभिंड समस्याओं के संदर्वे में आज ग्यापन दिया है जिसमें हमारे पूरे सहर में सब प्रतिमाय लगभग रखी जाती है 19 तारिक से उसकी प्राप प्रतिष्टा होगी उस जगय को साफ सपाई विजली की व्योस्ता नल की व्युष्टा सुरक्षा की संदर्वे में तथा आगामी जो 29 तारिको हमारा विसरजन भीसरजन रूट और नदी घाट को सुद्रन करने के लिए वहां व्युष्था करने के प्रिशासन को सुचना देजी लिए मैड़म ने क्या स्वासन दिया अस्वासन दिया हर बार उनलोग करते हैं पूरा सहयोग पहले से इस वता दिया जाता है प्रिशासन दिया पूरा अब अब